नमस्ते दोस्तों मैं हूं कुसुम और मेरे चानल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको आउले की चटपटी चटनी बनाना बताऊंगी अगर आप एक बार इसे बना के रख लेंगे तो हफ्ते भर फ्रीज से बाहर भी रखके इसे अराम से खा सकते हो हनिया को धो के एक छलनी पर रख देंगे इसका पानी निकल जाएगा यहाँ पर हमने 8 आउला लिया है और ग्राम में 200 ग्राम है तो इसको हमने वास कर लिया है वास करने के बाद साप सूती कपड़े से पोंच लिया है अब इसे काट लेंगे और इसका बीज अलग कर देंगे आमले को काटके हमने इसका बीज अलग कर दिया है और हमें चाहिए एक चम्मच सरसो का पाउडर इसका दरदरा पाउडर हमने आलरेडी बना के रख लिया है यहां पर हम ने लिया है अलग से थोड़ा से ले लिया है इसमें सोंफ जीरा जवाईन मेथी सब कुछ मिक्स है 5 चीजों को मिलागी पंवन वनता है और लासुन इसमें 8 से 9 हरी मिर्च डालेंगे आधा इंज अध्रक का टुकड़ा टर्मरिक पाउडर यानि हल्दी पाउडर आधा चम्मच छोटी चम्मच है और इस चम्मच से हमने सॉल्ट लिया है यानि नमक आधा चम्मच और थोड़ी सी हिंग डालेंगे अब यहाँ पर मस्टार्ड ओईल यानि सर्सु के तेल को हमने अच्छे से गरम कर लिया है अब इसमें लसुन को डाल देंगे और मिर्ची को हमने दो भागों में काट लिया है इसे भी डाल देंगे अब इसमें सभी इंग्रीडियन्स को डाल देंगे कि ये चा मक्शाशा हु का अपार, बच्छा प्पार एा हु अ टेस्ट के अकोर्डिंग नमक भी डाल दिया है अब इसे अच्छे से मिक्स करके तीन चार मिनट के लिए ढख देंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से अब यह पख गया है अब गैस का अपने माप करके इसी थंडा कर लेंगे आवला थंडा हो चुका है चटनी को पीछ लेंगे इसमें पानी की मातरा नहीं रहती इसलिए चटनी खराब नहीं होती है इस धनिया के साथ पीछ लेंगे धनिया के साथ हमने इसे पीछ लिया है और इसे ज़्यादा महीन नहीं करना है इसे थोड़ा सा दरदरा ही रखना है यह चटनी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है इस तरह से आप देख सकते हो इस चटनी को रखके आप एक हफ्ते तक खा सकते हो पूड़ी पराठा रोटी के साथ यह बहुत टेस्टी लगता है वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और मेरी चानल पर नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद